नमस्ते स्टूडिन्स, इस वीडियो में हम 10th Standard Marathi Textbook का 10th Chapter कर रहें, रंग सहित्याचे, आपने विचार, भाव भावना, योग्य प्रकारे आणी प्रभावी पड़े मांडाय चे अस्तिल तर भाशेवर प्रभुत्व हवे, इसका मतलब है, अपने विचार, अपनी भावना ह अगर हमको सही धंग से और प्रभावी मतलब हम इंफ्लेंस करने के किसी पर असर करने के लिए हमको अगर रखनी है, तो हमें भाशे पर कंट्रोल चाहिए, प्रभुत्व चाहिए, तो आगे लिखा है, मराथी भाशा विविद सहित्य प्रकारानी सम्रुद आहे, मतलब मराथी भाशा विविद, मतलब अलग-अलग तरिके की डिफरेंट, विविद मतलब डिफरेंट सहित्य, मतलब लिट्रेचर प्रकार, मतलब टाइप, तो मराथी भाशा अलग-अलग लिट्रेचर टाइप से सम्रूद मतलब रिच है या साहितियाचिया वाचना ने भाषेवर प्रभुत्व येते आणी जीवनाब्रह भुव ही सम्रूद होते मतलब ये literature मतलब लग-लग तरीके की किताबने से वाचना मतलowanie बाचन मतला पढ़ने से भाशेवर मतला भाशा के ओपर पंड्रोल आता है और हमारे जीवन में अनुभाव भी मिलता है हमको जीवना भाव भी समरुध होते हैं वह भी रिच होता है हमारा जीवन के अनुभाव कि हम अलग-अलग कथा कहानिया पढ़ते हैं तो हमको वह experience पता कविनियात आला है मतलब ये chapter में रंग सहित्या जे हैं मतलब सहित्य मतलब लिटरेजर के अलग-अलग तो ये पाठ में ये चाप्टर में विविद मतलब यहां भी विविद शब्दाया था मतलब विविद सहित्य प्रकारांचिया परिचय परिचय मतलब इंट्रॉक्षिन दिया गया है ये चैप्टम में अलग-अलग सहित्य के टाइप्स का लिटर्चर के टाइप्स का इंट्रॉक्षिन परिचय करून दिया गया है या सहित्य प्रकारांशी मैत्री के लिए तर मनोरंजन बरोबर आपले ज्ञान ही वाहिद असा संदेश ही दिला है मतलब अगर ये लिटरचा के साथ दोस्ती करेंगे तो मनोरंजन एंटर्टेन्मेंट होगा यूकर हम किताबे अलग-अलग तरीके की पोयम्स, स्टोरीज, नॉवेल्स वगेरा पढ़ेंगे तो हमारा एंटर्टेन्मेंट भी होगा और हमोए ग्यान, नॉलेज भी मिलेगा नॉलेज भी बढ़ेगा, वाडेल मतलब बढ़ेगा, ये मैसेज संदेश मतलब मैसेज दिलाट, नाट्यस वरूपातील हाँ पाथ साहित्यातील विविद कलाकुरुपीं चा परिचे करून देडारा है, मतलब नाट्या, मतलब ड्रामा के पॉर्म में मतलब, तो नाट्यस साहित्यक की अलग-अलग कलाकुरुती का परिचे हमको दे रहा है, मतलब उसकी जो आठ फॉर्म है, कला मतलब आठ, आठ फॉर्म का इंट्रोड़क्शन परिचे हमको दिया गया है, तो ये इंट्रोड़क्शन था, अब हम चाप्टर स्टार्ट करेंगे, सुष्रूत चा वर्गाची, सहल, भिलार या पुस्तकाँंच्या गावाला नेनयाजी thरले। मतलब सुष्रूत यहाँ पर जो बच्चा है, उसका नाम है वर्ग मतलब कलास। तो सुष्रूत के वर्ग की सहल, सहल मतलब एक सेर, तो वो सेर के लिए भिलार, ये पुस्तक का गाउं है, मतल ये सुशूत की class share के लिए, study के लिए, सहल के लिए, भिलार ये पुस्तक के गाउं में ले जाने वाले थे, धरले, धरले, मतलब ये decide किया गया, वर्गाच सूचना आ लिए, मतलब class में ये सूचना notice आई, मतलब इनको ये information दी गए, दूसरे दिवशी, शिक्षकानी भिलार ये गाउं की महिती सांदुक लिए, उसरे दिन शिक्षक, तीचर्ज ने भिलार ये गाउं की महिती, महिती मतलब information, तो सूचना महिती, तो वह similar words है, तो ये महिती उनको दी गए, महिती वो गाउं के बारे में information इनको दी गए, यहाँ पर सूचना था कि उनको ये सूचना पुस्तक का गाउं की महिती गए, तो ये पुस्तक का गाउं कैसे है, त्या बाबत एक फिल्म दाखव लिए, उसके बारे में एक फिल्म में उनको दिखाई गए, घिलार गाउं की, शुशुचरुत ला थे खूप आवडले, तो सुशुचरुत को ये फिल्म भूट अच् मतलब घर बापस परत मतलब बापस आने पर तो घर परत लिया वर तो सहली ला मतलब यह वो सहल के लिए जाने वाला है इसलिए महडून मतलब इसलिए वो आनन्द मतलब खुशी से जोपला मतलब सो गया कही वेडाने त्याला जानावले कि कुष्दक के मुला मुलींचया वेश करूं आणी हाताद हात गालूं आनन्दाने गानी गाता है, नाच zach है वेड मतलब ताइम, तो थोड़े ताइम बाद उसको पता चला, जाना मुला मींजु उसको पता चला कि काफी पुस्तके, थोड़ी पुस्तके बुक्स, मूला मुलिंचय वेश। बेश मतलब कपडे, तो लडके लडकियों के कपडे पहन के और हाथ में हाथ कुशी से गाने गाने गा रहे हैं नाच रहे हैं यहाँ फोटो भी दिखाया गया है कि तुस्तक ऐसे नाच रहे है घा रहे तो ऐसे उसे लगा थोड़े टाइम लब एवड़च नाहीतर त्याला उठवत ही आहे इतना ही ने कि वह नाच रही उसको उठा भी रहे सुष्रुत को जो सोया है सुष्रुत जोपे तच महडाला वो सुष्रुत सोतेवई बोला कौन ने तुभी इथे काय करत आहात मतलब कौन हो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो इथे मतलब यहां क्या कर रहे हो पुस्तकाच्या वेशातिल मुले सुष्रुत ला वलाली अरे आमही सर्व तुला भेटायला आलो आ होत आमहला तुभी मैत्री कड़ाय अहे उन्होंने सुष्रुत बोला अरे हम सर्व हम सब तुछे मिलने भेट करंने मतलब मिलने, भेटायला आलो हो, हम तुझे मिलने आए है, आम हाला तुझे आशी महित्री कराईची है, मतलब हमें तुझसे दोस्ती करनी है, फिर आगे पूरा अभी डायलोग फर्म में है, तो पहला डायलोग है, सुशृत बोलता है, तुझे सगड़े कौन आहाथ, अरे अ से घबराता क्यों है, हम सब, सग्रे मीन सब, आपलेच मित्रा है, मतलब हम सब तुझारे मित्र ही है, सग्रियांची चांगली महित्री होई तुझे, माजी ओड़क तर तुला लहानी पासुना चाहे, मतलब सब के साथ अच्छी, चांगली मीन अच्छी, अच्छी बोस्ती होगी तेरी माजी ओड़क, मतलब मेरी ओड़क तो, मतलब कथा की ओड़क तो तुझे लहान पढ़ा पासुना चाहे, मतलब मेरी ओड़क मतलब पैचान, तुझे तेरे बचपन से ही होगी, लहान मतलब बचपन, छोटा, छोटी है से, लहान पढ़ा पासुन, मतलब यहां पर बहुत important statement है इसको आप अपनी textbook में भी underline कर सकते है जब passage में भी question पुछे जाए कि कथा का दूसरा नाम क्या है तो आपको पताना चे कथा चे दूसरे नाव का है तो box अगर बना होगा तो उसमें लिखना है हमको ghost फिर अगला सुष्वुत पुछता है आप ले ओड़क कशिक आए तो जब हो बोलती है कि मेरी ओड़क तुझे लहान पाना पासुनना चाहे तो कथा बोलती है आईचिया, आजीचिया मतलब मा से और आजी मतलब दादी से तोन मतलब मू से तो आई और आजी के तोन से इसापनिती मतलब इसाप फेबल्स इसापनिती तो यह भी नाम है इसापनिती, पंच तंतर, अकबर बीरपल्स तो यह तीन नाम है इसाप निती मतलब इसाप फेबल से पंच तंत्र और अकबर भीरफल तो यह तीन नाम है तो वही बोल रहे हैं यहां पर किये आई आजी के तोंड से तुमने मुंसे यह कहानिया तो तुमने सुनी होगी अइकत अइकत तुम्हाला मला वाचायची सवय लागते ना मतलब यह आई आजी के मुंसे यह तीनों ऐसी कहानिया अशागोश्टी ऐसी कहानिया अइकते मतलब सुनते सुनते तुम्हाला तुम्हे मेरी वाचायची सवय लागते ना मतलब मुझे पढ़ने की सवय मतलब इज कोलह, उंदिर, ससा कासव, यांचिया गोश्टी सामगाईची यहां पर सुशुरुत कह रहा है कि हाँ, मुझे आठवल, आठवल मतलब याद आया आजी मतलब दादी मुझे हमेशा कोलह, कोलह मतलब फॉक्स, उंदिर मतलब चुहा, ससा कासव मतलब के, Hare and the tortoise की जो स्टोरी होती है, ससा कासव, यह कहानिया मुझे बोलती थी, तो यह सब पंच तंत्र इसपनीती की कहानिया है, तो कथा इस पर जवाब देती है, बर का सुशुरुत, मतलब, बर मीन्स, ठीक है न, सुशुरुत, आकर्शक शुरुवाद, आणि पडिराम वाचक परिराम कारक शेवट ही माजी वैशिष्टी, यह भी important सवाल है, कि कथा की वैशिष्टिया, मतलब, कथा की special characteristics क्या है, वैशिष्टिया क्या है, यहाँ पर दो दिया हुआ है, कि सुरुवाद कैसे होनी चाहिए, शुरु कैसे होनी चाहिए, और शेवट, मतलब, अं moral stories पढ़ते तो यह जो इसाप नीती, पंशित अंत्र है, अकबर विरुल, यह moral stories होती है, परिणाम कारक मतलब, जो result, जो finally, उनका जो, जो हमको moral मिलता है, वैसे यह मेरी वैशिष्टिया, यह final उसका कुछ परिणाम को, परिणाम कारक शेवट, इस पर सुष्रुत कहता है, तुझे काही प्रकार अस्तात्ता, कारण आज मराठी चा मैडम महनाला, आपन साहस कथा शिकुया, तो सुष्रुत इसको, कथा से, जब कथा न उसकी वैशिष्टिया बताई, सुष्रुत को, तो सुष्रुत न आगे पूछा, कि क्या कथा के अलग-अलग, तुमारे अलग साहस कथा, सिखेंगे, मतलब के साहस कथा, एक टाइप अफ कथा हुगी, तो इसलिए उन्हें सुष्रुत न ये सवाल पूछा, तो इस पर कथा ने जवाब दिया, अगदी बरोवर, मतलब एकदम सही, तो उन्हें क्या कहा, परी कथा, बोध कथा, विज्यान कथा, एतिहा कथा के उठ प्रकार क्या है, तो ये चांद नाम्या पर दिये के, परी कथा, बोध कथा, विज्यान कथा, एतिहासिक कथा, फिर और आगे कथा कहती है, शिवाय, मतलब इसके अलावा, नातक, मालिका, चित्रपट या सर्वा ललित कला, अचिया पाया महजे मी, ललित कला मत और ललित कला, तो ललित कला मतलब performing arts, तो ललित कला का पाया जो है, ये मैं ही हूँ, तो मतलब पाया मतलब उसका foundation, कथा है, स्टोरी बगेर आप नातक नहीं देख सकते, स्टोरी में, नातक में स्टोरी तो होगी, मालिका, चित्रपट, ये सब में स्टोरी होना जरूरी है, सोरीज बगेर यह हो नहीं सकते, तो नातक मतलब होता है, ड्रामा, नालिका मतलब टीवी सीरियल, और चितरपट मतलब फिल्ट, यह सब ललित कला है, परफर्मिंग आर्ट से, इनका पाया, इनका फांडेशन जो है, वो कथा होती है, तो यह important तीन चीज़ है, कि कौन सी ललित कथा के बारे में बोला, तो उन्होंने अलग-अलग टाइप्स बता है, परी कथा, बोध कथा, विज्ञान कथा, एतिहासिक कथा, तो परी कथा का मतलब होता है, परियों के बारे में, बोध कथा, बोध मतलब मॉरल, तो बोध कथा है, विज्ञान कथा, विज्ञान मतलब साइन्स तो साइन्स स्टोरी साइन्स विक्षिट और एटिहासिक कथा मतलब हिस्ट्री के रिलेटेट कथा होती है तो यह अलग-अलग इसके अनेक उप्रकार कथा की है फिर उन्होंने कौन से लगलित कथा पाया है बताया फिर आगे है मूर कथा दर्जेदार असलिया शिवाय कोणती ही कलाकृती उत्तम हो शकत नहीं मतलब के मूर मतलब बेजिक स्टोरी अगर दर्जेदार नहीं है अच्छी नहीं है अच्छे लेवल की नहीं है अच्छे दर्जे की नहीं है इसके विना असलिया शिवाय यह हो है बिना कोणती आठी ही कलापृती क्यों भी कला उत्तम नहीं हो सकती मतलब चाहे हो नाकक, शिट्रपट, मालिकश नासम तो स्टोरी अच्छी होनी चाहिए एवढच नाही तर उत्तम狹oque ये न पतर उत्तम निवेधन.. निवेदन तंत्र मतलब उसका प्रेजेंटेशन तो उत्तम प्रेजेंटेशन अगर उसका होता है उत्तम उसमें अगर प्रेजेंट किया जाता है तो मैं खुलते जाती हूं स्टोरी खुलते जाती है रंगत जाते मेरे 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 रंग भरे जाते मतलब धिरे धिरे उसमे अच्छा performance किया गया अच्छा उसको direction, presentation, acting किया गई तो इसके वापर से यह इसका उत्तम निवेदन तंत्र का वापर करना यह मेरे success का रहस्या है अच्छा किम होना का मतलब होता है, in fact जैसे हम बूलते ना कि इहां लिखा गया जैसे कि इतना ही नहीं एक उत्तम निवेदन तंत्र होगा तो मैं खुलते जाऊंगी, मेरे मेरे में रंग भरे जाएंगे, in fact, in fact, उत्तम, उत्तम निवेदन तंत्र का वापर किया जाएगा, इ हाल तुलानिर्मान वाले छुष्ठब बोल रहा है तेरा निर्मान निर्मान आध़ लेका नाम मुझे महराथी लेकां के नाम है तो यहां दिये गए है, यगा जोशी, यगो जोशी, वीसव खांडे कर, विभारी शिरूर कर, व्यंकटेश मुआडगूर कर, वपु काले, शंकर पाठो, अर्णा भाव साथे, बाबुराव बागुल, गमा मिराजदार, यांसार क्या अनेक नामवंथ, नामवंथ मतलब ना मराठी वाचकानना तुर्प्त केला, तो यह कहा गया है, यह सब उत्तम उत्तम, मतलब bestest, bestest, best December ते, यहां पर पाठी शंकर पाठी, तो यह उत्तम उत्तम कथानी, अपने उत्तम उत्तम best कथा, मतलब stories से यह लेखकों नामवंथ लेखके, तो पेमस लेखके जिननों ने अ संतुष्ट के तो सुष्रूत के जबाब देती यह जवाब जबाब मैं कादम बरी तो कादम बरी कुछ थे क्या सुष्रूत कठा अची लगी किया मैं कादम बरी कथेची थोरली भहिर मन हवतर मतलब कथा की छोटी भहन समाझ ले मुझे चोटी ने बड़ी थोर मतलब बड़ी तो कथा की बड़ी भहन हो गया थोरली भहन कादमभरी महर्जे खरतर मोथी कथाच प pathetic पर माज़ा अवा काथेपेक्षा फार मोथा कादमभरी मतलब के Novel जैसे हम इंसमे नौवल्स कहते हैं कादमभरी बड़ी story होती है तो कादमभरी वह कहती तो उसके तो फोटन ककाथा सी है a मेरा content, आवा का मतलब content, मेरा content होता है, जो मेरे में वो बहुत कथा के मुकाबले कथा से compare, कथे पेक्षा पार मोठा, बहुत बढ़ा होता है, मोठा माझे कितिग ऐसे सुश्वुत कुछता है, तो कतकानुमबरी कहती है, अरे माझयात खूब खूब पातर अस्ताथ, मतलब मे काफी सारे पातर, पातर मतलब के characters, त्यांचा परस पर संबंधस्तो, मतलब उनके आपरस में संबंध होते है, relations होते है, विविद घटना, काफी सारे incidents होते है, प्रसंग आतों, घटना, प्रसंग, जो भी incidents होते है, घटना, प्रसंग, similar words है, इन सब से माझे कथानक, हडू- बुल-गड़त जाते है, मतलब धीरे-धीरे उभर के आती है, मतलब सामने आते रहती है, वाजता-वाजता-वाजयाती, पातर तुम्हाला ओडखी जी वाटू लगता है, मतलब के पढ़ते-पढ़ते, तुमको मेरे में जो characters है, वो तुमको अपने ओडखी चे, मतलब स्टोरी या TV सीरियल या मूवीज भी देखते, तो हम जब देखते तो धीरे-धीर हमको characters अपने समझ में आ रहे हैं, ओडखी से हमारे पैचान के लगने लगते, वाटू लगते, मतलब लगने लगते, अपलियातील भासू लगते, मतलब हमारे में से भी है, ऐसा भास, ऐस feel होता है, अनेक अनपेक्षित वरन, घेद घेद मी वाचकान नी उठकन था माडवते, मतलब काफी सारे अनपेक्षित, मतलब कि जिसकी अपेक्षा ना हो, जो expected ना हो, unexpected, तो वरन घेद घेद, मतलब ऐसे टोंस, twists and turns, लेते-लेते मी मैं वाचकान ची उठकन था माडवते, म बढ़ रहे में उठकन था, मतलब curiosity बढ़ाती, आता या कथा, कथानकात पुढ़े काई होई, मतलब अभी ये कथा में आगे क्या होगा, याचा विचार करत, वाचक, माजियात, गुंतन जातो, वर रम्मान होतो, ये विचार, ये सोचके क्या आगे क्या होगा, आगे क्या होता है, तो ये विचार करते करते, जो रिडर्स है, वाचक, मेरे में गुम हो जाते, गुंतन जातो, वर रम्मान होतो, और मतलब उसमें इंट्रेस्ट जमा लेते, तो आगे सुश्रूत कहता है, खरच, तुझा आगा का खुपच मोठा है, मतलब सच में, तेरा कंटेंड या पूरस है, आगा का खुपच मोठा है, पिर कादंबरी कहते है, बरका सुश्रूत साहित्य शित्रा तील सरवोच माना चा ज्यांपीट पुरसकार, विसक खानलेकर यांचा ययाति या कदम कादंबरीला मिडाला, मतलब बरका सुश्रूत मतलब, कि कैस सुश्रूत मान, इतल glow respect वाला जो ज्यान पीथ पुरसकार न्यान पीथ पुरसकार देते यह वी सक खांडविकर इनको मिला इनकी कादमभरी के लिए इनकी नॉमल के लिए जिसका नाव है यात्म तो यहां पे सवाल काफी आ सकते के पुरसकार का नाम क्या है ओथर जो जो रैटर से उनका किया है, और तरह का नाम याति के वह नहीं चांग को मितंथा है। 10 का वं दन्योडब् slope 24 बदूरस्क वसह को कने में समझा है। कि उर का मतलब होता है चाथी दो जब की नयान्पित पुरजकार विसक हँड़ें कर दो जैसे बोलत के च्राथी हो गए बैसे यह महावरbereich public किया गया है तो ब्रैकेट में अभी लिखाया आगे क्या होता है इतक्यात कविता सुष्रुट चादियाला धरुन विचारते मतलब विचार मतलब पूछना मराथी में विचार का मतलब होता है विचारला मतलब पूछा क्वेस्चन करना तो कविता पूछ रही है सुष्रुट ओडखलस मला मतलब सुष्रुट मुझे पैचाना क्या अरे मी आहे कविता अरे मैं कविता हूं आपली तरफार पूर्वी पासुन चांगली च ओडखा है नहीं का हमारी तो पहले से ही काफी अछी पहचान है नहीं क्या ऐसे तो तिर आगे कहते है तुमच्या पुस्तक पाथ्य पुस्तक कांत लिया सव्या कविता तुही ताला सुरांत मुच्छा गी तुम्हारे पूष्र में होती है हो तुम ताल सूर से बोलते हो, मढ़ता, बोलते है, तो सुषरुत इस पर जवाब देता है, हो ताई मला अठवते, हाँ ताई, मुझे याद आया, मतलब मेरी मन से अच्छी लगने वाली यह जैसे ब्रैकेट में लिखा है मतलब यह कविता का नाम है तो मला अठवते करके दो कविता के नाम लता है आनी मतलब एंड तो यह और दूसरी वह कहता है श्रावण मासी हर्ष मानसी यह दूसरी कविता का नाम है मानसी मतलब मन दिल से दिल में तो मतलब श्रावण मास में श्रावण के महिने में खुशी दिल में होती है तो हर्ष मतलब खुशी हैपिनेस तो यह दो पोयम के ताइकलिस उन्हों सुषूत ने कहा के ही आवर्थे बना पासुनिशाडा और श्रावण मासी हर्ष मानसी या माजिया अवरत्या कविता ये सुशूत की पसंद की कविता है तो ऐसा भी सवाल आ सकते हैं, दो ब्राकेट्स, दो बॉक्सिस की सुशूत चावरत्या कविता तो तुमको ये दो नाम लिखने ओगें पिर कविता कहती है चान हां मतलब अच्छा हां सुश्रुत माझा रूप छोटा सब मतलब अभी ये कविता की वैशिश के बताया जा रहे कि कविता कैसी होती है छोटा सब आटोपशीर का मतलब होता है मतलब कम लेंज में ही पहुत सारा कंटेंग आ जाएगा आटोपशीर कंपट होता है यमक अनुप्रास अशा शब्दालंकारानी माझा भाय रूप आणी उपमा उत्प्रेक्षा रूप का सार्थ्या अर्थालंकारानी माझा अंतरंग सजवोन कवी मला अधिक आशयगर्भ कर जो हम English में Figures of Speech करते है तो उसको महराथी में अलंकार कहते है शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार तो यह दो टाइप्स है शब्द का मतलब वर्ड का और अर्थ मीनिंग का तो शब्द अलंकार के दो टाइप्स के लिए गए आपे तो यह भी आपको question box में आ सकते है यमक औ बार बार आ रहा या चर चर सर बार बार आ रहा तो उसको अनुपरास कहते है जैसे example है for example काकी ने काकाचे कामा चे कागत कातरी ने काकी है तो यह हुआ अनुपरास फिर यमक यह भी शब्द अलंकार है यहाँ पे जैसे हम generally poems में देखते जो rhyming होता है तो उसको यमक कहते है last word जो rhyme होता है या कोई similar आता है तो सेम आते तो जैसे सुसंगति सदा घडो सुजन वाक्य कानी पडो यह जैसे rhyming आया तो इसको यमक कहते है तो यह दो शब्द अलंकार है तो यह यहाँ पे लिखा गया है कि यह दो शब्द अलंकार से मेरे बाहय रूप बाहय मतलब बाहर और उपमा उतप्रेक्षा रूपक यह तीन अर्थलंकार के नाम दिये गए तो इससे माजा अंतरम मतलब यह सब मेरा अंतरम जो है वो सज के मेरा रूप सज के कवी मुझे अधिक और आशय गर्भ करता है तो आशय गर्भ का मतलब होता है मिनिट तो यह यह यहाँ भू उपमा, उधप्रेक्षा और उपक, तो यहां पर आक्चली जो हम figures of speech English में simili करते है, simili metaphor, तो वो टाइप में है यह, उपमा मतलब के compare क्या जा रहा है, तो इसके अंदर generally जब Marathi grammar में भी सवाल आते है, तो आपको question आते है, इसमें उपमे क्या है, उपमान क्या है, सामयवाचक शब्द क्या है, ऐसे, और समान गुण क्या है, तो यह चार चीज़े आएगी उपमा और उधप्रेक्षा में, लेकिन रूपक में ऐसे नहीं होता है, तो उपमा और उधप्रेक्षा में कैसे होता है, दोनों में फर्क यह है कि उपमा जो है वो similar है ऐसे बात कर रहा है जैसे example आमबा साखरे सारखा गोड आहे तो यहां पर आमबा को साखर से compare किया लेकिन ऐसे बताया जा रहा है कि उसके जैसा है तो उसको उपमा कहते है उत्प्रेक्षा ऐसे होता है कि जैसे कि दोनों एक ही ऐ जैसे बात की जाए तो यहां पर जो है comparison में जैसे जणू वर्द कई बार आता है वहां पर यहां पर जो साम्यवाचक शब्द होते है उत्मा में उसके examples of popular examples जो है वो है समान सारखे जैसे प्रमाण ऐसे और जो उत्प्रेक्षा है उसके जो साम्यवाचक शब्द है जो compare करन के शब्द है तो वह ऐसे होता है कि सेम ही है तो जनरली स्वाप से common जो word है वह जणू होता है जणू वाटे भासे गमे ऐसे तो example भी है जैसे वसुदा ही जणू का ही परीच अश्ची कल्पना के लिया है वसुदा जैसे कोई परी ही है तो दोनों को एक ही बताया गया है पर यह भी ऐसा है compare किया जा रहा है पर दोनों के बारे में compare कोई word से भी नहीं किया जा रहा है दोनों एक ही ऐसे बात की जाती है गुरूपक का example जैसे है देह देवाचे मंदिर आत्मा आत्परमेशवर मतलब देह हमारी body जो है वो देव का मंदिर है और आत्मा जो है अंदर हम हमारे body में जो आत्मा है हमारी वो परमेशवर है तो यह देह को देव के मंदिर से compare किया गया बिना कोई comparison word बिना कोई शब्द यूज किये तो सामयवाचक शब्द कुछ नहीं है तो इसको कहते है रूपक को देह देवाचे मंदिर आत्मा आत्परमेशवर तो यह कविता न बश्रुत कहता है मैडम नहमी सांगताच कवितेची शब्द रचना अर्थ पूर्ण व चपखल अर्षते मतलब मैडम मतलब उनकी टीचर ऐसे बोलती है कि नहमी मतलब हमेशा हमेशा बोलती है सांगताच कवितेची मतलब कविता की जो शब्द रचना होती है जैसे अर्थ पूर्ण मतलब पूरी मीनिंग से भरी होगी और चपखल होती है, चपखल मतलब के एक दम जितना चाहिए उतना हो, फिर आगे है कल्पनान चा सुंदर आविशकार कवितेत अस्तो, ये बरोबर ना मतलब कल्पना का थौट का विचार का सुंदर खूपसूरत आविश ये बरोबर तो कविता कहती अगदी वरोबर मतलब एकदम सही ऑलब काय माहित है सुषरुत तुला, मतलब और क्या पता है माहित मतलब महीत ही जैसे Isnta information अमने नफे लगे ऑन्याविशा है सुषरुत तुला। तुम्हें और क्या पता है तुशूत कहता है ये मला असवाठक संगीतकारान नी स्वर राज चडवला कि तुझा गाणियात रुपांतर होते कारण तुला मी पाठ्य बुस्तकात वाचतो आणी सीडी मत्ये चित्रपटाथ एक तो सुधा मतलब अभी सुशूत कह रहा है कि ताही मुझे ऐसे लगता है मला असवाठक मतलब मुझेशिंस होते हैं संगीतकार ये स्वर राज चडवला मतलब मतलब तुम्हारे जो कविता होती है उसमें वह स्वर राज चडवाठक तुम्हारे गाने का रूप बदल जाता है, रूपांतर मतलब रूप में अंतर होता है क्यूंकि तुला में क्यों तुमको मैं फुस्तक में थी पढता हूं और सीडी में भी सूनाई दीते ही और चितरपट में ㅋㅋㅋ भी ुपो ये सुशुरूत में बताया कविता मुलती है चान निरिक्षण आहे हो तुझा मतलब ये तेरा चान observation है बर मला एक साम तुझिया शाड़ेद मराठी दिन साजरा करता का मतलब ठीक है मुझे एक बात बता ऐसे मला एक साम मतलब मुझे एक बात बता तेरी शाड़ा में मराठी दिन मनाया जाता है क्या कोनतिया तारखिला करता है अगदी दिन करता है कोन सी तारीक ओकते है, तो सुषरुट सोचके प्र कहता है 27 फेबरी रेला पर यह सवाल है कि मराथी दिन करता है कौन सी दिन तो यह आपको पैसिज से आंसर मिलना ठीए टो इसपे कविता कहती है अग दिवरोगर मतलब एकदम सही तो कौना जन्म दिवर्स आए? Maith ाहे तुला मतलब यह किसका जन्म दिन और विर भट दे है मतलब his information है यह मतलब इसन पर इसने पता है इससरुत जवाब देता है नहीं मतलब नहीं रहे तो कवित्ता जवाब देती है इसके explanation देती है नत सम्राट नाटका चे लेखा को वीवा शिर्वाड कर मंजेश कभी वरिय कुसुमागरज यांचा मतलब ये 27 February मराथी दिन celebrate करते है क्योंकि इस दिन नाटक के जो प्रसेध लेखा के वीवा शिर्वाड कर उनका कभी वरिय है मतलब ये नाम वो पैन नेम जो यूज करते थे कुसुमागरज तो इनका जन्म दिवस होता है 27 February को उनको नाट संग्राट खा जाते है तो उनका जो फेमस नाटक है विशाखा त्यांचिया विशाखा या काव्य संग्रहाला मानाच न्यान पीठ कुरसकर निडाला है मतलब इसको भी न्यान पीठ कुरसकर मिला है आमने प कुसुमागरज की लिखी हुई collection of poem से इसको भी ज्यान पीठा वर्ड मिला है तो सुष्रुत इसको कुछता है खरच मतलब सक्ष में यह संग्यते हैं तो कविता जवाब देती है कुसुमागरजान भरोबरच केशव सुथ बालकवी बाभ बोरकर बासी मेढ़ेकर शांता श प्रतिभेने सजव मतलब और भी कवियों के नाम लिए गए है तो ऐसे अनेक काफी सारे कवी ने मुझे अपनी प्रतिभा से सजाया है प्रतिभा का मतलब है स्किल टैलेंट फिर आगे है संद काव्या पासून पंद काव्या मध्यय यूगीन काव्या शाहरी काव्या अशि कविता और भी आगे अपने बारे में बता रही है कि संद काव्या मतलब संद मानी जो कहते हैं संद काव्या से लेके काव्या पासून मतलब यहां से लेके पंद काव्या पंत कावय होते हैं, मध्यययुगीन कावय, शाहिरी कावय, तो यह पोयम्स की अलगलब टाइट से, जो संत कावय है, पंत कावय है, पंत कावय का मतलब होता है, जो पोयम्स जो होती है, जो intellectual poets लिखते हैं, ऐसे narrative की तरह, पंडितों की ऐसे poems होती है, संत की poems होती है, और elite poetry जै मठ्ययूगीन कावय मतलब थूम्से पाम से शाहिरी कावय मतलब जो हेरोजम् की कावय होतेजिया उर्टी में पौवाड़ाज भीती है जी उसको शाहिरी कावय होते है तो यह सब जो है यह अलग-अलग टाइपस की काव्यों के नाम यहाँ पर दिये गई तो अशी मर ने अधुने काड़ात मतलब मॉडर्न टाइम्स में अभी मी मुक्त छंत मतलब प्री वर्स पोयम आपको इंगलिश में भी है मुक्त छंत प्री वर्स पोयम तो ऐसे रूप भी धारन किया है मैं तो जातकी इंगलिश में पोयम है वेदा माइंड इस विदाउट फियर रभिंद्रनाथ टेगोर्स तो वो फ्री वर्स पोयम है तो यह हुआ अब कविता का ख़त्म अब आये नाटक तो नाटक कहता है हुआ सुष्रूट ओडख्लास का मला मतलब मुझे पैचाना क्या ओडख्ला मतलब पैचाना क्या सुष्रूट कहता है तू कोण है तू कोण है तो नाटक कहता है माजय कड़े तुला कड़ेल मतलब मुझे मेरी तरब देख तो तुझे समझेगा कडेल मäतलब समझ्किता, मला १नाहीं कड़ला मुझे नहीं समझ्क। इसे, कड़ला म пример समझिता फिर सुषुरुत केता, अरे नाठक दौत। तो मिस पहचान लेता नाठक फिर अपने बारे में मतलब की पात्र रचना मतलब जो नाटक होता है तो उसके अंदर पात्र जो है ओनका बिदाट की आ है चुरचुरीट सनवाज मतलब क्रिस्प जो डालोगों मतलब अधर में संवाज डालोग लुट फैनि डामेटक इंसिदेंस प्रसंद होते है इस वज़े से मैं मराथी लोगों के दिल में अधर स्थान मतलब जो दिल नहीं सकती जो एकलम हम जम के ऐसे स्थान मैंने प्राप्त की है नाटक क्याता है मतलब जो पता है मेरा रंग मंच पर साधरी करन मतलब मेरा ट्रांस्फोर्मेशन होने वाला है मेरा स्थेज पर पुरा इनेक्टमेंट होने वाला है वह सोचकर याचे भान ठेवोन मतलब यह ध्यान में रखते हुए ध्यान में रखते हुए नाटक कार मेंनेलि मानरी करतो म् Zoo मुझे इस हिसाब से बनाता है मात्णिय अन प्रेक्षणिय अची अपेक्षा अस्थे पढने में आछा लगे और प्रेक्षण्य जब ओडियनस देखती है तो ओडियनस को भी प्रेक्षणिय भी हो दिखने में भी अच्छा भाग होना चाहिए ऐसी उसकी अपेक्षा उम्मीद रहती हूँ सुशुरुट मी कालच एक धमाल बालनाट्य बगितला हूँ जो कहता है मैंने कली एक धमाल मतलब मज़ेदार बालनाट्य मतलब बच्चो का एक नाटन बगितला मतलब देखा हूँ त्याचन दिखदर्शन उत्तम होता असे बाबा महराले मतलब उसका जो दिखदर्शन मतलब के डिरेक्षन उत्तम होत अच्छा था ऐसे बाबा-बाबा मतलब सुशुरुट के पिता उन्होंने कहाँ तो नाटक आके कहते हैं health चान अरे दिखदर्शका साथी मला दिखदर्शत करने अरनदाई अनुखवस्त मतलब के मेरा दिखदर्शका साथी मतलबfeed इसक格 मेरा दिखदर्शत करने मतलब मेरा direction करना है बहुत खुशी की, खुशी वाला ऐसे आनन्दाई अनुभा है, बहुत खुशी भरा experience कोता है, अनुभा मतलब experience मराठी भाषेत, गोविंद बल्ला बेवर, श्रीपाद पुलहाटकर, राम गणेश गडगरी, पूल देश पांडे, वसंत कानेटकर, मधुसुधन कालेलकर, प्रके अत्रे, अशा दिगज लेखकानी मला समर्थपन हाताडल, यह लेखक है, जो नाटक लिखते, तो इन्होंन इनकी सबके नाम दिये, यह दिगज लोग है, बहुत पेमस, बड़े, एस्टीम्ड लोग है, लेखक है, जिनोंने मेरा समर्थपने हाताडल, मतलब, पूरे स्ट्रेंग्स से मेरा, मुझे बनाया है, वा हाताडल, मतलब, हात से मतलब, जैसे तच किया, मतलब, संभाल आया फिर फेन्डल किया फिर आगे है चरित्र क्यता है मतलब इशरुत इकड़े बग के चरित्र बुलाता सु अब इसे बग कोन बुला रहे है मतले मला मतले पुला रहे है मुझको तो चरित्र कहता है अरे मी मी चरित्र मी एक जाा ध्याट थोर व्यक्तिमतवा चे व्यक्तिच्ह लेखकावर प्रभाव पढतो तो चरुतर कह रहा है कि मी मैं कोई एक बड़े थोर बहुत बड़े व्यक्ति मतुआ है बड़े परसनालिटी जो होती है व्यक्ति चाहिए उनके परसन का लेखक पर प्रभाग होता है और उसके जिन्दगी की आयुशय की गाथा पुरी स्टोरी वह लेखक को अगर प्रेढ़ना मिलती है उनको लिखने की प्रेढ़ना मिलती है तो वह उसमें से मेरा चरित्र का जन होता है तो हम कहते है आत्मा चरित्र मतलब के आउटो बायोग्राफिक कोई और जब कोई किसी की बारे में लिख रहा है तो उसको बायोग्राफिक कहते है जो चरित्र है तो सुशृत कहता है मैडम नहमी मुलता है नहमी मतलब हमेशा तो मैडम हमेशा कहती है कि थोरांची चरित्र सामाण्यान प्रेणा देतात महरों। मतलब कि जो थोर लोग, जो बड़े लोग है उनकी जो चरित्र, उनकी जो बायोग्राफी है। ये सामाण्य लोगों को, ओर्डनरी लोगों को प्रेणा देता है। इंस्पिरेशन देता है, फिर चरित्र कहता है अगदी वरोबर्ण, कारण मी अस्टोच मुड़ी संगर्श में तुत्रुत्व बान आणी संधीचा सुवर्न संधीद, रुपांतर करना, मतलब एकदम सरी, क्योंकि कारण, मतलब क्योंकि मैं होता हूँ, मैं होता ही हूँ, अस संगर्श में होता है, तो जो बड़े-बड़े famous personalities जो होती तो उनकी life में struggles, संगर्श, मतलब struggle, संगर्श होता ही है, तो मेरा जो मूर है, वो संगर्श में ही होता है, क्रुत्वबान, मतलब क्रुत्वबान, मतलब के कर्व, क्रुत्वबान, मतलब के काम है, उसके उपर मतलब जो संधी मतलब opportunity जो opportunity मिलती है उसका एकदम best use करके उसका रुपांतर कर जो है ऐसा ही चरिक्र में जो होता है characteristics होती है महुणोना सामानिय लोकांची मन मत माझ्या सह वासात बदलता था मतलब इसलिए जब चरित्र लोक पढ़ते तो उनके लोगों के मन लोगों की जो सोच है मत है thoughts है जो viewpoints है वो मेरे सहवास मतलब मेरे साथ रहके मेरे संगत में रहके बदलता है बाबा साहेब पुरंडरे अब यहां पे भी जो चरितर लिखने-वाले लेھक के उनके नाम दिएगए यहां पर लिखाए यहांपन फिर से हाथा याड़ आया मतलब उन्हेंने मुझे handling किया मुझे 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 system तो यहां नाम दियेगा एक जेदित्र लेखक के बाबासाय पुरंडरे, धननजय गाडविल, भाद खरे, रणजीत देशाई, अशा अनेक प्रसिद लेखकानी मला हाथाई इस नाम आपको पैसे से ढूनके लिखना है कि चरित्र के फेमस लोग कौन है, तो जहां चरित्र वाले लिखिये वो लिखना है, वहां अमने सब कविता हर एक में हमने देखा है, नाटक में भी नाम आये है, लेखके, क्राइटर से, यह नाम है, फिर सुशृत कहता है वा, सर् यह कौन दादा यह कौन है तो यह आत्मा चरित्रा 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 च्यांच कुटुम बाती लेक मतलब चरित्रा जो है उसकी फैमिली कुटुम मतलब फैमिली चरित्रा की कुटुम से ही मैं चरित्र मण जे एकादिया व्यक्ति चा आयुश्या चा लेखकाने केलेला वर् व्यक्ति के लाइफ के बारे में जो लेखी थेखते है वो चरितर होता है तर मी मर्जे व्यक्ति ने स्वत्चय जीवन प्रवासा चा तत स्थपने के लेला वर्न, तत स्थपने मतलब without any bias, neutral, neutrally जो वर्न नरेशन किया गया है उसको गोलते है आत्म चरित, मतलब खुद ने, स् मतलब journey तो जीवन की life की journey के बारे में neutral उसने अपना narration किया है जो भी अपना detail दिया है उसको कहते है आत्म चरित, माज्या, आयुष्यात, आलेल्या, विविद, तप्याने, मेरे life में मतलब जो आत्म चरिता होता है उसकी life में आलेले, विविद, मतलब अलग-अलग, तप्य जो भी तर्णे, मतलब तर्णे, मतलब तर्णे, मतलब without any bias, neutral, neutral करीकेस से उसका कथन, story की जाती है, जो लेखा खुद अपने बारे में लिख रहे है तो उनकी आयुष्यात, उनकी life में आलेले अलग-अलग तप्पे जैसे बच्पन होता है, कुछ एक achievement हुआ, जो भी youth में तो उसका तप्यांचे और जो भी turns life में आये, और जो भी भले बुरे experience हो, उनकी story वो neutral तरिके से दी जाती है, आत्मचरिकर में, त्यात्वन मी साकारला जाती है, उसमें से मेरा, मेरा जन्व होता है, मेरा form, मुझे form मिलता है, मुझे shape मिलता है, स्वात्तंत्यवीर सावरकर सुनिता देशपांडे, माधवी देशाई, दॉक्तर जयंद नारीकर, दॉक्तर प्रकाश आम्टे, मलिका अमर्शेख, दया पवार, विश्राम बेडेकर, लक्षमन गायकवार, हे माझे गाजलेले लेकर, मतलब इनकी आत्मक था, काफी आत्मचरिकर जो है, वो काफी famous है, सुष्रु कहता है, अरे सर्वान शेवती, तो कौनता दादा उभा है, मतलब अभी सबसे लास में, कौन दादा खड़ा है, आणि तो माझ्याशी बोलनार नहीं का, क्या ये मुझसे नहीं बोलेगा, तो प्रवास वर्ननग, लास्ट दादा, वो कहता है, का नहीं बोलनार, जरूर बोले, जरूर बोलेगा, अरे मीच तुला घरी बसून, दूर दूर चिया गावी, देशी, पोचाव नार, मतलब मैं ही तो तुझे घर बैठे बैठे, घर बैठे, दूर दूर के गाव, देश, मौचाता हूना, तो सुष्रु कहता है, मर्जे, मतलब, आणि ते कसक यह कैसे क्या है, तो प्रवास वर्णन कहता है, माझत तो कादिय चाहे, मेरा वो काम ही है, एकादिया ठिकानी प्रवास करून आलियानंतर प्रवासाची, प्रेक्ष्णिय ठिकानांची, रोचक, मुद्दे सूध, आणि जशिच तशी माहिती, वाचकान परियंत मी पोचा मतलब के जो एक कोई लोकेशन का जर्नी करके आए, तो उसके आने के बाद वो प्रवास की जर्नी के बारे में और प्रेक्ष्णिय मतलब जो प्रेक्षक जान लोग ज्यादा जाते, वो ठिकान, वो प्लेस और रोचक, मुद्दे सूध, आणि जशी तशी माहिती, जैसी है सब बातों पे यह पढ़ने वालों तक पहुंचाते हैं, वो है प्रवास वर्नी कर आगे लिखा है कि माहिती रुटार, कंटारवानी, नहो देता, रंचक, रंजक, पधुतिने, मनोवेधक भाशेत मानने है लिखकाचे कसब, नितलब यह जो information है, क्योंकि प्रवास के बार में तो उसके साइट सेंग, प्लेसेज वगेरा उसके बारे में जो है सारा तो यह प्रवास वर्नी होता है, यह information है, तो यह information है, simple, straightforward, boring, कंटारवाली, boring, ऐसी नहीं होनी चाहिए, रंजक पधुतिने, मतलब रंजक मतलब होता है, जो interesting, मनोरंजन वाली, रंजक मतलब मनोरं रंजन से वड़ाता है, entertaining, entertaining पधुतिने, मतलब entertaining तरीके से, मनोवेधक भाशेट, मनोवेधक मतलब जो हमको engage करके रखे, engaging भाशा में, जो हमका ध्यान बनारे है, पढ़ने वाले का, मनोवेधक भाशेट मानरे, मतलब इसको बनाना, यह लेखक का कसब है, कसब मतलब skill, उसक त्या ठिकानाचिया, ठिकानचिया, माहिती बरोबराच, स्वथ चे अनुभव, भावना, निसर्ग सौंधरिया, व्यक्ति विशेश, यांची ही सुरेक मानरी करतो, मतलब सिर्फ जगे के बारे में नहीं मतलब इस जगे के इंपरमेशन के साथ, अपना स्वथ खुद का अ अनुभव, उसका experience, खुद की feelings, और निसर्ग सौंधरिया, जो nature है, उसके बारे में, मतलब निसर्ग की beauty के बारे में, नेचर की beauty के बारे में, व्यक्ति विशेश, मतलब कोई व्यक्ति विशेश बात भी वह specific थाथ को, उसकी ही पुरी information वो प्रवास्वन्न का लेखक करते तो सुशु कहता है, मर्जे ना ticket, ना ticket, ना ticket लेने की जुरोज, ना visa, ना bus, ना विमान, मतलब ना visa लेने की ticket चाहिए, ना visa चाहिए, ना bus चाहिए, ना aeroplane चाहिए, ना bus ना विमान, नी कुठे ही जाओ शकते, इसके सब के बागेर भी मैं कहीं भी जा सकता हूँ, सर्व मतलब सारे जगों का भेट देना, मतलब विजिट करना, ये तेरे साथ मैं, तेरे माधियम से, तेरे थुरू मैं, तेरे मीडियम से, मैं कर सकता हूँ, सब जगे का दर्शन, भेट कर सकता हूँ, मैं जा सकता हूँ, सब जगे, फिर आगे प्रवास्वान्रन कहता है, अगद महरुनाच मला गंगादर गाड़गीड राभी जोशी पूला देश पांडे रमेश मंत्री मीना प्रभू अशा मोठ्या लेखकान्नी आपलास करून प्रसिद के लिए बड़े बड़े लेखके उन्होंने भी मुझे अपना बना के मुझे प्रसिद पेमस किया है पूला देश पांडे ये फुलकित शाल चाप्टर में इनका नाम आया उन्हों यह भी प्रवासवर्णन रिखा रहे हैं यहां है सुशृत केता है किती चान आहां तुम ही सगड़े जन मतलब कितने अच्छे हो तुम सब लोग तुमची आशी मैत्री करायला खुब आवडल मला मतलब तुमसे दोस्ती कनना मुझे खुब बहुत अच्छा लगेगा तुमची आशार्ख्या नी स्वार्थी मित्रान मुडे माझ मनोरंजनी होईल न्यान ही वाडेल आणी त्या मुडे माझे लेखन ही सुठ़ेल मतलब तुम्हारे वजय से तुम्हारे जैसे नी स्वार्थी मतलब बिना कोई अपने स्वार्थ के सेल्फ लेस मित्रा की वजय से मेरा मनोरंजन एंटर्टेन्मेंट भी होगा मेरा नॉलेज भी बढ़ेगा और मेरा लेखन भी सुठ़ेगा तो जब हम पढ़ते ज्यादा उसका हमको और लिखने में भी हेल्फ होती है हमारे words, vocabulary वग्यार सब बढ़ती है तो हमारे लेखन में भी सुठार होता है grammar better होता है तो सग्रे मतला अब सारी जो कुस्तक है वो कहते है आणी सग्रियांत महत्वाचा महर्जे आमी तुला कधीच सोड़ून जाना नहीं है मतलब सबसे सग्रियात मतलब सबसे सबसे important जो importance की जो बात है वो है मर्जे मतलब वो क्या है कि हम तुझे कभी भी छोड़के नहीं जाएंगे फिर पुस्तके सब गाते सग्रे गाता सब गाने लगे साहित्या चे रंग विविध है गुलविती सार्या रसिक जना मतलब के साहित्या के जो अलग-अलग रंग है ये सब रसिक जना मतलब जो आठ के अप्रिशेटर से वो भुलते हैं इंद्रधनुष ते सब्त रंगे जसे सुशोभित करते गलना सब्सक्राइब भी सांत रंगों का होता है उसके अलग-अलग रंग होते है और वो शुभा बढ़ाता है सुशोभा करता है गगन की आसमान की धन्या आमुची माय मराथी मतलब धन्या साहित्य संपदा धन्या पढ़ेंगे उसको आंन्द से, खुशी से, लिहू नेमाने, लिखेंगे उसको नियम से और वाड में रस्मार नहाउ सदा, मतलब जो वाड में जो है जो इसके रस में हम नहा लेगे जो हम अपने आपको भीगा देंगे ऐसे नहा उसाद तो यह कुस्तव ने लास्क ने कहा तो यहाँ पर चैप्टर खतम होता है तीन वर्ड का मेनिंग दियेगे है उतकन्था उत्सुक्ता रम्मान होने मतलब मगन हो भान थेवने मतलब ध्यान में रखना जानेयों थेवने तो यह है आगे के जो questions है hopefully आप यह प्रती स्वाल्व कर पाएंगे एक्स्क्रिमेशन के बाद थेंक यू